इसे थोड़ा सा वहाँ पर लगा लेना। अगर आपका लिंग बिल्कुल सिकुड़ चुका है तो ये समस्या तुरंत ही दूर हो जाएगी। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आप ये मसाज सही तरीके से करते हैं अपने निजी आकार पर, तो जो समस्या बनी रहती है निजी आकार के सिकुड़ने की या फिर बहुत ही ज्यादा पतला होने की, वो समस्या आपको नहीं हो। नमस्ते दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं तीन से चार जड़ी बूटियों से तैयार एक ऐसा स्क्रब जो कि आपके निजी आकार में जान डाल देगा और आपके प्राइवेट पार्ट के सिकुड़ने की समस्या को ये पूरी तरह से ठीक कर देगा, जिससे कि आप अच्छा हेल्दी और ताकतवर प्राइवेट पार्ट पा सकते हैं। और ये मसाज काफी फायदेमंद रहता है पुरुषों के प्राइवेट पार्ट में एक नई ताकत देने के लिए। इस उपाय को तैयार करने में जो आपका पहला इंग्रेडिएंट लगेगा दोस्त, यह है कलौंजी। कलौंजी का इस्तेमाल करने से ब्लड का फ्लो काफी बढ़िया रहेगा और कलौंजी के अंदर काफी सारे ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं दोस्तों जो कि आपके प्राइवेट पार्ट को काफी मजबूत बनाते हैं। तो आपको यहाँ पर एक चम्मच कलौंजी का इस्तेमाल करना होगा। किस तरह से करेंगे, एक चम्मच कलौंजी को आप एक पैन के ऊपर या फिर एक तवे के ऊपर डाल देना, जिससे कि आप आसानी से इसको अच्छे से रोस्ट कर पाएंगे। तो इसको हम अच्छे से भून लेंगे ताकि इसका बढ़िया पाउडर तैयार हो। दूसरा जो इंग्रेडिएंट है दोस्तों यहाँ पर यह है लौंग। लौंग का इस्तेमाल आपके यौन क्रिया को डबल तरीके से मजबूत करने का काम करता है, क्योंकि यदि आपकी यौन क्रिया करते समय आपका इरेक्शन बीच में चला जाता है और वापस से आने में बहुत टाइम लगता है, तो ये लौंग आपके इरेक्शन को बहुत ही जबरदस्त तरीके से बनाए रखने का काम करती है। तीसरा जो इंग्रेडिएंट है दोस्तों, काली मिर्च। सात से आठ काली मिर्च डालनी है और इन तीनों चीजों को हम बहुत ही धीमी आंच पर अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक कि लौंग के अंदर से धुएं नहीं निकलने लगेंगे और लौंग जो है बिल्कुल सफेद सफेद सी नहीं हो जाएगी। तो तीनों ही चीजों को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। और ये देखिए, ये बिल्कुल अच्छे से भून गया है और हम इसको क्रशर के अंदर डाल देंगे ताकि इसका हम पाउडर बना पाए। अच्छे से इसको हम कूट के क्रश के अंदर करके इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। और अब ये देखिए आप कितना अच्छा और बिल्कुल बारीक पाउडर इसका तैयार हो गया है। अब ये लगभग दो चम्मच के बराबर है, तो एक बॉल के अंदर आपको ये दो चम्मच ये पाउडर लेना है और इसी के साथ आपको यहाँ पर ऑलिव ऑयल यानी जैतून के तेल का इस्तेमाल करना है। जैतून का तेल आप इसके अंदर डालें दो चम्मच और इसको अच्छी तरह से जो है दोस्तों आपको इसे मिक्स करना है। सिकड़े हुए छोटे आकार को मजबूत करने का ये मसाज बहुत अच्छे से काम करता है और इसे थोड़ा सा अगर आप रोजाना लगाकर मसाज करोगे तो बेहतरीन इसके रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर लें। और दोस्तों आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है, थोड़ा सा इसको लेना है अपनी उंगली पर और अपने प्राइवेट पार्ट पर अच्छे से आपको इसे अगले हिस्से पर ही लगाना है और अगले हिस्से पर लगाकर आप इसको अच्छे से मसाज करें धीरे धीरे से सर्कुलर मोशन में जब तक तनाव नहीं आता। उसके बाद आप इसको किसी टिश्यू पेपर की हेल्प से साफ कर दें। ठंडे पानी से आपको इसे नहीं धोना। तो इस उपाय का लगातार कुछ दिनों तक इस्तेमाल करने से आप अपने प्राइवेट पार्ट को काफी मजबूत बना सकते हैं। लेकिन हाँ, इसका इस्तेमाल आपको रोजाना नहीं करना, आपको इसका इस्तेमाल तीन दिन में सिर्फ एक बार करना है। तो आप इस उपाय को जरूर बनाएं और इस्तेमाल करें। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें।